आप हमारे भी लल्ला का नामकरन कर दो नौँ पुत्री ये क्या क्या रही हो तुम पिंति कर रही हूँ अब मेरी जे आगरा अस्विकार मती करो आप दोनों भाईयों का नामकरन एक साथ हो जाएगो कितने प्यारे और निर्दोश बालक हैं इन दोनों को देखकर गुरुदेव के आखों में आसो क्यों आ गए ये क्या कर रहे है रिशीवर संभालिए अपने आपको नहीं तो मेरा रहस्या खुल जाएगा आज अरे रिशीवर हाथ मत जोड़िये इससे पहले की गड़बर हो जाए अपनी नमसकार मुत्रा को आशिरवात मुत्रा में बदल दीजिये बात को समझेए मैंने ये अफतार मैया और लल्ला के अद्बुत संबंद का अनुभव करने के लिए लिया है पर आपकी भावुकता के कारण यदि मैया को मेरा सत्य पता चल गया तो ये संबंद ही बदल जाएगा बजल आपकी एाँछिन और दो में भूख बूख आया है अब आप सब कुछ जान चुके हैं रिशिवर इसलिए अब मेरे सामने हाथ जोड़कर बेरे सत्य को उजागर मत कीची अपने शिश्य वसुदेव के पुत्र के रूप में मुझे आशिरवात दीची आशिवर आप मौन क्यो है और आपकी आँखों में आसू सब कुछ ठीक है ना अब तो आप हुमारे लल्ला का नामकरन करोगे ना इन दोनों का नामकरन करना मेरा सौभाग्य होगा पुत्री परन्तो ये गोपनी रूप से करना होगा अवश्य ही स्वामी का अग्रह होगा ताकि कंस की पुरी दृष्टी हमारे पुत्र पर ना पढ़े जे तो बहुत माहन रिशी है इन्हें कंस के अध्याचारों के बारे में अवश्य पता होगो अपनी संतान का नामकरन संसकार करना एक मा के लिए उत्सब से कम नहीं होता है पर ये छुपकर करना होगा आप दोनों को सुईकार तो है ना? जैसी आपकी आग्या गुरुदेव सुईकार है गुरुदेव तो फिर कहां करना है हमें नामकरन का प्रबंद? अहाँ गुरुदेव मंदेर सही रहेगो उससे पवित्रिस्थान तो हो ही नहीं सकता है मैं कुछ समय इन बालकों के साथ व्यतीद करना चाहूँगा जै तो इनका स्वभाग क्यों होगा? हमें आग्या तीछे प्रभू स्वयम भगवान होकर भी आपको बंदी ग्रह में जन्मिलेना पड़ा अब अपनी मा को छोड़कर दूसरी मा के यहां पलना पड़ रहा है जब से गोकुल आये हैं छुप छुप कर रहना पड़ रहा है इतनी नन्ही सी अवस्था में दुष्ट कंस के कितने ही आकर्मणों का सामना कर चुके हैं आप और जिस उत्सम में सभी सब्तुरिश्यों और सभी देवी देवताओं को साक्षी बन कराना चाहिए उस नामकरणु सबको यहां एकांत में करना पड़ रहा है क्यों प्रभू इतने कश्टों को सहकर ये अवतार क्यों लिया है आपने दुष्टों का नाश करने के लिए धर्मकी स्थापना करने के लिए और सब से अधिक मैया की ममता का अनुभव करने के लिए पर इसके लिए इतने कश्ट मानव जीवन लिया है तो कश्ट तो उखाने ही पड़ेंगे रिशीवर मानव जीवन की आँच जला रही है फिर भी आप मुस्कुरा रहे हैं प्रभू ये कैसा अनोखा अवतार है आँच में जल कर भी यदि मैं नहीं मुस्कुराऊंगा तो अपने भक्तों को क्या शिक्षा दूँगा मैं आज एक कंस का प्रकुप है बविश्य में सहस्रो कंस होंगे और आने वाले युगों में होंगे अंगिनत कंस उस समय मेरे भक्तों को पता होना चाहिए कि अपने कश्टों को कैसे जहना है और धर्म के पत पर अडिक कैसे रहना है आप धन्य है प्रभू देखास्ती जब सिह तहारता है तो वन के सभी जीव जन्तु इकठे हो ही जाते हैं वो सब जो मेरा विश्वास पात्र होने का अधिकार और ये सिहासन पाना चाहते हैं सामने आएं बुद्धी के बिना बल अपंग होता है महराज और मेरे पास बुद्धी और बल दोनों है आपके बल आदेश दीजिए किसका संगार करना है सारी तयारी हो गई बुनो आप गुरु देख को बुला लो मैं रोनी जिज्जी और बालकों को ले आते हूं या सुदा तुम रूस्ट तो ना होना मचसे मैं भला रूस्ट क्यों होने लगी नई तुम जो उत्सव बड़े दुमधाम से करना चाहती थी और बहुत प्रसन्न हूं मैं कि हमारे लल्ला का नाम करन स्वयम रिसी गर्ग पूरे विदी विधान से कर रहो है मैं समझ गई हूं उत्सव बड़ा हो या ना हो प्रसन्नता बड़ी होनी चाहिए अरे मैं तो इत्ते उत्साहित हूं कि दोनों भाईों का नाम करन आज के सुद मोर्थ पे हो रहो है तो इससे पहले जे बीच जाए जाओ आप ही बुला लो यहां सब के सब एक से बढ़कर एक है तो फिर अपने कारे के लिए किसका चुनाओ सबसे पहले काम मेरा सामर्थियतों आपने अभी तक देखा ही नहीं माराज चुटकी बजाकर शत्रों का विनाश कर सकता हूँ मैं कि तो आपने तो बताये ही नहीं कि करना क्या है वद्ध वद्ध करना है एक नवजात बालत का वद्ध उसे साधारन बालक मत समझना गोकुल में नंद के घर पल रहा वो बालक विष्णो का अवदार है क्या हुआ इतना सन्नाका क्यों छा गया क्यमा कीजे माहराज पर मैं नंद के बालकों के साथ हैंसा नहीं करदा क्रिश्णो अतार बड़ा चलिया है माहराज मैं उसका मुख भी नहीं देख ला जाता जाने दो इन्हें वैसे भी सिहासन के लिए मुझे कायरों की कोई आवश्यक्ता नहीं जाने दो क्या कहा था मैंने मैंने कहा था केवल वही आएं जिनके हिर्दे में साहस का जौला मुखी धधकता हो जिनकी तलवारें परवतों का सीना चीरने के लिए व्याकुल हो जिनकी संकल्प शक्ति इतनी दिर्ड हो कि वो मृत्यू मृत्यू से टक कर ले जाएं वही होगा इस सिंघासन का असली अधिकारी महराज ना तो आपके दिये इस सम्मान का कोई मुल्य रह गया है और ना ही आपके भाय का अभी अभी आपने ही कहा था न कि जब वन में कोई सिहद हारता है तो उस वन के सभी जीवजन्तू एक जगा एकत्रित हो जाते है परन्तु उसी वन में जब कोई बबबर सिहद हारता है तो वही जीवजन्तू भाय के मारे इधर उदर भागने लगते है निश्चित ही वो बालक इन सब के लिए बबर सिह बन चुका है उसका भाई हमारे समराज्य की नीव हिला रहा है माराज हे नारायन मेरा मार्ग दर्शन कीजिए हे महसरस्वती मुझे आशिर्वाद दीजिए ताकि मैं दोनों बालकों के लिए सर्वुत्तम नामों का चुनाओं कर पाऊं आपके पुत्र को बड़े भाई के करतव का निर्वाय करना है और इस दायत्व को प्रभु श्री राम से अच्छा किसने निवाया है जैसा अटूट संबंध उनका अपने भाईयों के साथ था मैं श्री नारैंड से प्राथना करता हूँ कि वैसा ही प्रेमपूर्ण संबंध इसका भी अपने चोटे भाई के साथ हो इसलिए इसका नाम राम इसलिए इसका नाम बड़े भाई में आदर्श नियाय संकल्प बल के साथ शारिरिक बल भी होना चाहिए मैं देख पा रहा हूँ ये बालक इन सब बलों के लिए जाना जाएगा इसलिए जो नाम इसके व्यक्तित के लिए सबसे उचित है वो है बल राम बल राम बल राम अल्राम तो फिर उसका नाम बल राम रखना जब इसके जन्म की सूचना देने में वसुदेव भहिया के पास मतुरा गया था तब उन्होंने भी यही नाम रखा था बल राम यह संयोग नहीं नाराइन की इच्छा है नंदराज बल राम से अधिक उप्युक्त नाम इस बल राम के लिए कुछ और हो ही नहीं सकता है पर मैं तो दाओ कहकर ही बुलाओंगा इन्हें बल दाओ आहली बल दाओ मैं पर ढूप मैं जा थाम उन्हें दाओ मैं कह्ता है आह। सुना पुत्र, आज से तुम्हारा नाम होगा बलराम करूदेर कितना अत्भण नाम दीओ है अपने से अब मेरे लल्ला को भी ऐसा ही कोई उत्तम सा नाम दे दो ये कठिन दायत्व आपने ही मुझे सौपा है प्रभू इससे निभाने की शमता भी आप ही देजिए प्रॉशनना इसे पितके लिए दो और भी आप जिए निभाने ही मुझे रेलिए क्रिश्न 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 लिं लौन उलजाओ, उलजाओ. उलजाओ. थेंगा नाना नाँ पुश्रे अध्त्रे रप्ते रेअला को दिन Kerry कुछा भा कि ते wrap को धिनकत्य का सही आजbम मुश्रे आड कि घा करीमिन azul 순간 हमहें बोलत रहें two- RICH-67 अखलाओ नहांग? अखलाओ नहांग? वाहांग? अखलाओ? वाहांग? अखलाओ? उसके जाखंग वेफले हैं क्रिश्न कोई साधरन शब्द नहीं है ये अनेक विशेष्ताओं से भरा हुआ है कब अना है कमलकान से अर्थात वो जो श्रीपती विश्णों जैसा हो री की उत्पत्ती हुई है श्री राम से अर्थात वो जो सब के हिर्दय में भश जाए श्र एश्वरी के स्वामी विश्णों के लिए अर्थात वो जो समरिद्धी लेकर आए और ना ना है नर्सिंग के लिए अर्थात वो जो रक्षा करे और अंत में आकार की मात्रा सूचक है अगनी देव का अर्थात वो जो स्वयन तब कर सब को पवित्र करते अर्थात विए आज से तुम्हें सारा संसार जिस नाम से पहचानेगा वो नाम है क्रिश्न वो नाम है। क्रिश्ण, क्रिश्ण, क्रिश्ण यशो मतिमंवा के मन दिलाला असुरी कार्ये करने वालों के लिए क्रिश्ण नाम कार्थ एक और भी होगा वो घनी अंधेरी रात जिसमें इसने जन्म लिया पर इससे जो प्रेम करते हैं उन सभी के लिए कृष्ण नामकार्थ होगा अतुल्नी सुन्दरता और अथा प्रेम इन को नाम कि ईसके प्रेम् प्रेम के बरसा प्रेम् ईहाया है क्रिश्ण क्रिश्ण जे नाम अनन्त काल तक स्मरन किया जाता रहे को जे ही तेरी महिया का असरवाद संसार मुझे क्रिश्ण बुलाए या नीलमणी कहकर पुकारे मैं रहूंगा तो बस यशूमती महिया का नन्दलाला गुरुदेर आपने मेरे लल्ला को इत्ता प्यारा नाम दियो है उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद एक बार गोपियों को पता चलेगो तो देखना कैसे रटने लगेंगी मेरे लल्ला का नाम इससे पहले कि आप सब बाहर जाकर किसी और को बताएं एक कर्मकांड शेश है नामकरण के बाद पता को आशिरवाद के रूप में कुछ न कुछ उपहार बालक को अवश्य देना चाहिए मैं क्या दू? वासुदे मेरे शिश्य हैं और उनकी अनुपस्थिती में ये दाईत्व मैंने भाऊंगा इसे अपने पिता की और से सुईकार करो पुत्र कल्यान ल्यान क्या दू मैं इसे? आप सोच क्या रहे हो? आसे बात दो ना अपने क्रिष्न को मैं ये सोच रहूं के लल्ला को क्या दू? लल्ला तू स्वेवी बता दे तुझी क्या चाहिए? देखो जी लल्ला ने ही आपकी उल्जन समाप कर दी मेरा असिरवाद है कि तेरा जे नाम क्रिष्न तेरी प्रजा के लिए भूद हितकारी हो गुर्वर? आप भी इसे आशिरवाद है जिनके आशिरवाद से ये पूरा संसार संचालित होता है उन्हें मैं क्या आशिरवाद दू? आपने तो मुझे मेरा नाम दिया है रिशीवर ये तो मेरा स्वभाग्य था प्रभू कि आपने इस कार्य के लिए मुझे चुना पर आपका कार्य भी समाप नहीं हुआ रिशीवर एक विंती और है मेरी आज्या दीजी प्रभू क्या करना होगा मुझे? बाबा को मेरी वास्तविक पहचान बतानी होगी आपको और इन्हें इस बात के लिए मनाना होगा कि ये मैया को कभी भी मेरा सत्य पताना चलने दे पर प्रभू मैं ये कैसे कर पाऊंगा? आप ये कर पाएंगे रिशीवर क्योंकि अब आप इस क्रिश्न अफदार के मुख्य उदेश को जानते हैं क्रिश्न, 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 आप भूल रहे हैं कि आप मतुला नरेश हैं, आप कंस हैं, और किसी भी व्यक्ति, वस्तु या घट्टा से, महाराज कंस इतने व्याठित नहीं हो सकते कि वो सुद्बुक को बैठे, स्वयम को संभालिये महाराज, बन्द हो गई बन्दै अगया अगयाव शौर बंध होगया दोनИ आ हाहाज क अब भाण्द्धै जो मत सोच नंकि मैं तुम है सुन नहीं रहा था तुम सवेरे रही हो, मैं खंंस कुन किसी भी व्यक्ती वाच्तू या कटना से व्यक्ति नहीं हो सकता दुर्जन, जी वाराज, इस सिंहाचंग को पुनस्थापित करो यदि कोई भी योग्य है, इसे स्वैम सिद्ध करने नहीं आता तो मुझे पता है मुझे क्या करना है कैसे उस दुष्ट बालक का संधार करना है मैं भनी भाते जानता है ये दायत्व आपको ही निभाना होगा रिशिवर इससे दो लाब होंगे एक तो मेरे बाबा कंस के कारण होने वाली चिंता से मुप्त हो जाएंगे और आवशकता पढ़ने पर मेरी पहचान को मैया से सुरक्षित रखने में सहायता भी करेंगे नंदराज, अब बलराम और कृष्ण दोनों को भोग लग गई होगी प्रणाम गुरुदेव प्रणाम गुरुदेव प्रणाम गुरुदेव, अब आप भी बिस्त्राम कर लीचे नहीं नंदराज, मुझे शेगरी मत्वरा पोहचना है राजा वासुदेव और रानीदेव की मेरी प्रतीक्षा कर रहे होंगे पर इससे पहले के मैं जाओं मुझे आपको कुछ बताना है गुरुदेव, आपके ललाट पर बल पड़ गए सब कुछ ठीक तो है न कहीं आप मुझे कंस के बारे में तो ना बताना है चाहके कुरुदेव, मैं जानतों के कंस नवजाशिशों की हत्या करवार वन कंस नहीं, क्रिश्न के बारे में कुछ कहना है मुझे बताईए, कुरुदेव मैं एक ऐसा सत्य बताने जा रहा हूँ, नंदराज जो है तो वर्दान पर उससे सुईकारना आपके लिए बहुत कठिन होगा कुरुदेव, आप चो कह रहे हैं वो, मैं समझना पारूँ बताईए ना बताईए ना सत्य यह नंदराज कृष्ण राजवासुदेव के पुत्र हैं और वो कोई साधरन बालक नहीं है सोयम श्री श्री विष्णू के अवतार है और वो कोई साधरन बालक नहीं है सोयम श्री श्री विष्णू के अवतार है करते से अवतार है अच्छो विज़तने लग रहा है कौन हो तूम? मैं, मैं हूँ, श्री विश्न का अवदायदार है शेफ, शेफ, कैसे संभवगुर्टे, वो तो, वो तो नंटा सा बालक है वो, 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 शेफ, नरहेंख अवदार कैसे हो सकतो है और गुरुदेव, आप ये सोच भी कैसे सकते हैं कि वो, तेरा लल्ला वरसुदेव भहिया का पत्र है यही सत्य है नंदराज राज, पिछले जन में मिले वर्दान का फल है यह मैं आपकी संतान के रूप में अवश्या हूँगा किन्तो उसके लिए आपको मेरे अगले अवदार के बाद एक और अवदार की प्रतिक्षा करनी होगी क्योंकि अगले जन के लिए मैं पहले ही यह वर्दान माता देवकी को दे चुका हूँ इस समय मैं विवश हूँ कि तो मैं आपको वचन देता हूँ आपकी संतान बनका रवश्याओं नहीं रभू रभू श्री हरी को अपने सामने देखकर मेरी व्याफुलता का बान पूट गया है दो जन्मों बहुत बड़ा समय होता है स्वामी अपने पुत्र के रूप में हरी को गोद में खिलाने के लिए अब मैं और दो जन्मों तक प्रतिक्षा नहीं कर सकती धरा माता देवकी को मैं पहले ही वचन दे चुका हूँ इसलिए विधी के विधान के अनुसार मुझे उन्हीं का पुत्र बनकर जन्म लेना होगा किन्तु आपकी आतुरता का अनुभव करने के बाद अब मैं भी आपका स्ने पाने से स्वयम को और वंचित नहीं रख सकता ये जो भी हो रहा है प्रभू की ही लीला है कृष्ण के जन्म के तुरंत बाद भगवान विष्णू के आदेश पर वसुदेव जी के यहां आना पड़ा और आपकी और रानी अशुदा की पुत्री को अपने पुत्र के साथ बदलना पड़ा और इस तरह कृष्णू आपके और रानी अशुदा के पुत्र बन गए आपने सही गई थी गुर्दे इस सुनने में तो वर्दान ही लगतो और इससे स्विगार करना ताही कठन जब यह सुदा को इस बात का पता चलेगो तू उसे कैसा लगेगो अपने नाम का अर्थ अच्छे से सुनो है न तुने उसका हर एक अच्छर भगवान स्री नारायन से संबंदित है जैसे उने का सोरूप है तू बस मैया यह सत्य आपसे छुपा रहे इसी कारण बाबा के लिए यह जानना अवश्यक है फिर चाहे इसे सुईकार करना उनके लिए कितना भी कष्ट दायक क्यों ना हो नहीं नन्द यह सत्य उन्हें आप नहीं बताएंगे स्वयम प्रभु ने मुझसे कहा है किसी और प्राणी को इसके बारे में भनक तक नहीं लगनी चाहिए और रानी अशुदा को तो बिलकुल नहीं कुर्वर घंस के आक्रमनों के जानकारी अशुदा से पहले ही चुपागा रखना कठिन था अब इतना बड़ा सत्य मैं अशुदा से कैसे चुपाऊंगू आपको चुपाना ही होगा नन्द राज यही प्रभू की इच्छा है पर क्यों गुर्वर? ताकि नारायन अपनी मैया की ममता का अनुभव कर पाएं यही तो उनके अवतार का मुख्यो देश है मुख्यो देश? हा नन्द राज नर नारायन के अवतार में अपनी तपस्या करते समय प्रभू ने जो अनुभव किया था उसके कारण ममता के सुख का अनुभव करने के लिए प्रभू ब्याकुल हो उठे थे ऐसा क्या हुआ था? मुझे भी बताई हो सकता है जे बात इस सत्य को स्विगार करने में मेरी सहाइता करे बहुत समय पहली की बात है अनेक देवी देवता परम प्रभु विश्रू के पास बैकुंड गए थे वहां प्रभु की आँखों में आसु देखकर वो सब इस्तब्द रह गए प्रभु आपके आँखों में आसु चिंता मत कीजिए आप सब तो जानते हैं फिरन्य कशब को मारने के लिए मैंने नर से अर्थाद आधे मानव और आधे सिह के रूप में अफ्तार लिया था उस राक्षस का वद्द करने के बाद नर और से दोनों भागों ने अलग-अलग हूकर नर और नारायन के रूप में पुनह जन लिया वर्तमान में वो दोनों बद्रिक आश्रम में तपस्या कर रहे हैं आज उन दोनों ने कुछ ऐसा देखा जिसन मुझे भी भावुक कर दिया सखा ये युवक कौन है निकट के एक गाउं के धनी व्यापारी का पुत्र है ये प्रतीक संध्या वन के उस पार ही अपनी प्रेयसी से मिलने जाता है और फिर रात्री भर उस नर्तकी के साथ सहवास करने के बाद सुभे अपने निवास को लौट आता है यदि यही इसका नित्य करम है तो फिर आज ये इतने तनाव में क्यूं है कल रात्री प्रेम क्रिया के मध्या उस नर्तकी ने इससे पूछा ये सबसे अधिक प्रेम किस से करता है जब इसने कहा तुमसे तो वो बोली तुम्हे अपने प्रेम को सिध्ध करना होगा अपनी मा के हिरदय को उसके तन से अलब कर मुझे सौपना होगा मा का हिरदय? फिर क्या हूँ आप रभो? वो लाया अपनी मा का हिरदय? ये जिग्यासा यक्ष प्रश्ण बन कर पूरे दिन नर और नारायन के मस्तिश्क में कौन थी रही उन्होंने संध्या होने तंग बही नदी किनारे प्रतीक्षा करने का निर्णे लिया ताकि वो ये जान सके कि क्या वो युवक अपनी क्रूर प्रयेसी को छोड़ेगा अब उसके वन पार करने का समय बीच चुका है युवक ने विवेक का परिचे दिया है सखा हे प्रभू आपका कोटी-कोटी धन्यवाद सखा सखा मुझे बताओ जो अकल्पनी ये था कहीं वो घट तो नहीं गया जब इस युवक की मा को इसकी प्रयेसी की क्रूर मांग के बारे में पता चला तो जो इसने किया वो इस समस संसार में केवल एक मां ही कर सकती है पस इतनी से बात संभाल के मेरे बेटे कहीं चोटना लग जाए तुझे ये तो उसकी मा की पुकार है मा मैंने क्या कर दिया मा मा! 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 और बाबा होने को सुख उसको अन्मों कैसे कर पाऊंगों जो हो रहा है और जो भी होता है सब उनकी ही इच्छा से होता है नंद्राज इसलिए आगे का मार्ग भी वही दिखाएंगे अब मैं चलता हूँ नंद्राज राजा वसुदेव और रानी देव की नामकरण के बारे में जानने के लिए व्याकुल हो रहे होंगे कर लो रहे हो रहे हो लो मैं एक के लागे सत्य यह नंदराज कृष्ण राजा वासुदेव के पुत्र है नंदराज अपने आपको संभालिए और शांतिशित से घर लोटिए और हाँ इस्मरन रखिए कि प्राभूने आपको बहुत ही बड़ा उत्तरदायत्व सौपा है आपको उसे निभाना ही होगा प्रभू आपको शक्ती दे आप बहुत सौभा के शाली हैं नंदराज जो प्रभू आपके घर पल रहे हैं उनके बारे में सोचिए जिनके यहां प्रभू ने चन्म लिया है वो दोनों तो प्रभू की बाल लीलाओं से पूरी तरह से बंचित हैं कहा रह गए तेरे बाबा लल्ला जे आये क्यों ना आपता मेरा लल्ला मेरा ना है वो तो मेरे आराध्य नारायन का अवतार पर जे बात मुझे यह सोदा से चुपानी बाबा वहीं खड़े मत रहो अब आभी जाओ ना एक पग भी आगे बढ़ाने का सास ना हो रो मेरा है प्रभू आप ही बताओ अपने हाराध्य को अपने हिष्ट देव को अपने लल्ला के रूप कैसे देख पाऊंगो मैं मैं जानता हूँ बाबा ये बहुत कठिन है पर भीतर तो आओ अब आभी जाओ बाबा ऐसे बाहर कब तक खड़े रहोगे आप बस बाबा आजाओ बीतर आओ ना आओ ना संजो जब तो इधर उधर भाग रहोगो तो तुझे बुलाने के लिए मैं तुझे ऐसे पुकारूंगी क्रेश्ण और जब तु सैतानी करेगो ना नल्ला मैया को तंग करेगो तो मैं तुझे क्रोध मैं ऐसे बुलाऊंगी क्रेश्ण हां इसे सत्य पतो ना है इसलिए कित्ती अच्छी तरह समया होने का कर्तव्य निभा रही पर मैं बाबा होने का कर्तव्य कैसे निभा पांगो मुधम साथान इत्ती अच्छी लगी तुझे बाबा की दीजे माला के मुझ में ले लिओ तुने चे मुझ में लेने के बस तो ना है लल्ला जैसे यह सुदा आपको एक माईया की तरह सीखते रही मैं आपको बाबा की तरह चिक्सा कैसे दे पाऊंगो प्रभू क्रेस्न अभी मना किया ना मैया ने जै तुप प्रभू को ही डाट रही है साफधान जो फिर से मुझ में लिया तो यह सुदा तुम्हें पता भी है तुम किस पर कुरोधित हो रही हाँ अपने लल्ला पर और किस पर मेरे कहने कार्थ जै है कि तुम्हें सच में पता भी है जै कौन है सेम प्रभू ने मुझसे कहा है किसी और प्राणी को इसके बारे में भनक तक नहीं लगनी चाहिए और रानी अशुदा को तो बिलकुल नहीं जै ही कहना चाते हो ना आप कि मैं गोकुल के राजकुमार को डाट रही हूँ अरे पर मैया और बाबा का स्थान तो हर पद से उचा होता है न जी मा और बाबा को तो अधिकार होता है न प्रेम करने का भी और वूल पर डाटने का भी पस यही बात आपको समझनी है बाबा फिर सब पहले जैसा हो जाएगा मैं समझतो हूँ जे पर जे बिचार के जे केवल हमारा पुत्र ना है जे सोयम नारहिण का अवदार भी है इसे अपने मन से निकालना पारों मैं ओहो आपको समझाना तो मैं को संभालने से भी अधिक अठिन है बाबा लाला अरे लाला जाशोदा जी आपने हमें नामकरन के लिए ना बुलायो कोई बात ना है लेकिन ये तो बताओ कि लाला का नाम क्या रखो है हाँ भावी बताओ ना हाँ जी जी अब और पति इछना हो रही हमसे इसका नाम रखो है क्रिष्न क्रिष्न बहुत प्यारा नाम है लेकिन थुड़ा कठिन है मैं तो इसे किसन बुलाओगी सही कहो मैं भी सिप्रेम से किसन ही कहूँगी क्यों किसन मेरे लिए तो जे किसना है क्या कर रही है इस बाबा इन सब के लिए मैं केवल कृष्ण हूँ भगवान नहीं बस अब आप भी शीख रही समझ जाओ ना ये अरे तुम सब हाँ हाँ बुरा मुझे भी लग रहो है जि सारी की सारी पहले दिन मेरे लल्ला का नाम बिगाड रही है किन्तु इसमें भी इन सब का प्रेम ही चुपा है और हम सब को प्रेम से भगवान को भी प्यारा सा नाम दे देते हैं है ना? हाँ सत्ते तो जे है कि क्रिस्न नाम बहुत अच्छा है किन्तु मैं भी अपने लल्ला को प्रेम का नाम देना चाहते हूं कानहा बुलाओंगी इसे कानहा बुलाओंगी इसे कानहा बुलाओंगी इसे सहथ सा मीठा मैं भी इसे कानही पुकारूंगी आप भी बुलाओंगी इसे आप एक बुला कर तो देखो छट से पलट कर देखेगो आपको जे हमारा नटकर कानहा प्रभू छे सब आपका सत्य ना जानती पर मैं जानतो अब इस मुख से अपका नाम केवल भक्ति भाव से ही निकल सकतो है बहुत सल्य भाव से ना जी कि लळला का भी तो नामकरन हुआ था ना अपने लळला के साथ अा मावी क्या नाम रखा गए उसका अजो बताओ ना हाभाबी बोलो ना बताओ ना ना, देखो, एक मैया से उसके लल्ला का नया नाम बताने का आनन मैं ना चीन सकती। यदि तुम सबको कान्हा के दाओ का नाम जानलो है, तो चलो सबकी सब रोईनी जी के पास। मैं अभी आई, हाँ? सुनो जी, आप लल्ला को समालो, मैं अभी आई नो रहे ह। मैं, मैं कैसे इती है प्रभू, ललला? यह क्या मैं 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 कर रहे हो? क्या होंगो आपको? मैं सिगरी आ जाँगे! यह सोदस! मुझसे दूर कब तक रहोगे बाबा? एक बार मेरी और देखो तो सही यह रहा है यह रहा है यह रहा है आप मुझे दुविधा में डालकर आप मुश्कुरा रहे हूं। ये क्या कर रहे हैं आप। पिता का स्थान पुत्र के चड़नों में नहीं होता। अपने बाते करूं। मेरी आखें चाहती हैं कि मैं आपको अपने इस्तिदेव अपने हाराध्य के स्वरूप में देखू। और मेरा रिदे, मेरा रिदे चाहतो है कि मैं आपको अपने पुत्र के स्वरूप में देखू। अब अब आप ही बताओ पुरूप। अब मैं इस परिस्थिती में क्या करूँ। मुझे कुछ समझ में ना आरो। आप ही का आप ही का आसरा है पुरूपू। आप ही को साहिता करनी होगी। आप ही बताइए कि इस प्रकार एक भग्त अपने भगवान को अपने लल्ला के स्वरूप में देखू। उसे अपने हातों में उठाए, उसे खेलाए, उसके साथ बातें करें। कैसे वो उसका लालन पालन करें अपने पुत्र के स्वरूप में। प्रभू, मुझे कुछ समझ में ना आरो। सहायता करो प्रभू। चिंता मत कीजिये बाबा, आपके सभी प्रश्नों का उत्तर शीगर ही मिलेगा आपको। रिशीगर्ग पधारे हैं महाराज। इडऱ् इडर्प तो महान मतराधीश कंस के दर्वार में ऐसे सम्मान होता है रिशिमुनियों का नहीं नहीं केशिगा ये तो केवल एक उधारन है कि कैसे एक विश्मु भक्त का समान नहीं किया जाना चाहिए तब तो अच्छा ही है मैं यहां तुमसे सम्मान की अभिलाशा लेकर नहीं आया हूँ मैं यहां देवकी और वसुदेव से भेट की इच्छा लेकर आया हूँ ते कियो कि मैरे विरुद कोई शड्यांतर रचना चाहते हो जो सदेव दूसरों के विरुद शड्यांतर करता है उसका शंकूर्ण जीवन सिब्रम्मे बीटता है कि सारा संसार उसके लिए शडयंत्र कर रहा है परन्तु अन्नी व्यक्तियों के पास इससे भी अत्यधिक महत्वपूर्ण कारिये होते हैं करने के लिए ये महत्वपूर्ण कार्य करने की आपकी ये इच्छा इस दर्बार में पूर्ण नहीं होगी रिशिवार मैं आपको उन दोनों से भेट करने की आग्या नहीं दूँगा कैसे रोकोगे मुझे कैसे बड़ा ही विचित्र प्रश्न है इन तो इसका उत्तर बड़ा ही सरल है रिशीवर जानते हैं मेरे दिन का आरंब कैसे होता है किसी ना किसी का संहार करके और यदि एक संहार और हो जाएगा तो मुझे क्या अंतर पड़ेगा स्वयम से एक प्रश्न पूछो कंस मेरा संहार करने के लिए मेरा संहार करने के लिए जिस संकल्ब शक्ति की आवश्यक्ता है वो है तुम मैं करपाओगे मेरा संहार करपाओगे मेरा संहार जिस संकल्ब शक्ति की आवश्यक्ता है बोलो कंस यदि मैने श्राब दे दिया तो तुमारा कौन सा कबच उसे सत्य होने से रोख पाएगा बोलो कंस यदि मैने श्राब दे दिया तो तुमारा कौन सा कबच उसे सत्य होने से रोख पाएगा रिशीवर यदि आपके रिदे में स्वामे के विरुद्ध शडियंत्र करने की इच्छा नहीं है तो महराज भी आपको किसी से भेट करने से रोखना नहीं चाहेंगे है ना महराज हाँ आप उन दोनों से भेट कर सकते हैं दुर्जान इन सब पर द्रिश्टी रखो अब सब कुछ सुनकराना सब कुछ कुछ भी छूटना नहीं चाहिए जाओ लगता है प्राप्ति राजकारे सीख रही है मुझसे कुछ इस समय पर सही सुजाब दिया तुमने प्राप्ति अब असानी से पता लग जाएगा कि रिशीगर के यहां आने का वास्तविक कारण क्या है महराज कि रिशीगर के वास्तविक सुहेम नारायन मेरे घर में है तो जे फूल उनके चरणों में क्यों चड़ा रहूं चित्थ यार को मेरा लल्ला प्रभूल तो आपके चरणों के लिए ही बने हैं प्रभू इने स्विकार करें बाबा यह सत्य मैंने आपको अपना साथ बेने के लिए बताया था अपने आपको फसाने के लिए थोड़े ना ना रहा है ना रहा है ना रहा है प्रणाम पंड़ जी नंदराज जी रानी जी बिटिया के पाव भारी थे ना तो उसे लिवाने संधियाने चला गया था वहां कुछ अधी की समय लग गया हूँ आज वापस आया तो पता चलो कि स्वयम गर्गरिसी ने लल्ला का नाम रखो है सो मिलने चला है क्या नाम मिलो है इसे उन्होंने लल्ला का नाम क्रिष्न रखो है स्थिति को और गंभीर मत बनाओ पंदिची आपको तो बाबा के प्रश्णों का उत्तर देना है एक बार मेरी ओर देख लो आपको स्वयम ही पता चल जाएगा कि आपको इस समस्या को कैसे सुल जाना है पंदिची मेरे लल्ला को टक्टकी बांद के देखे क्यों जा रहे पंदिची